जिस किसी ने भी दात दर्ध को जहेला है वह इस बात को अच्छे तरह जानते हैं कि दात का दर्ध सबसे खतरनाक दर्ध में से एक होता है नमस्कार दोस्तो आप सभी का हमारे चैनल मुपतिग्यान गुरुजी में स्वागत है दोस्तों कहने के लिए तो दर्द आपके दात में होता है लेकिन मूं, सीर और गर्दन सब दर्द से तड़पते हैं दोस्तो आपके तूथ फेष्ट में नमक हो या ना हो मगर जब दातों में दर्द होता है तो अगर आप गर्म पाने में नमक डालका खुलना करने से आपके दात के दर्द में तुरंट आराम मिलता है दोस्तो दातों के दर्द में तुरंट आराम के लिए कुछ ऐसा ही जबरजस्त घरिलू नुस्का ले करके आई हैं जिसकी मदद से आपके दातों का दर्द तुरंट ही आराम महसूस करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह नुस्का दोस्तों नुसका शुरू करने से पहले आप से हमारे एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो को लाइक शेयर करना न भूले क्योंकि आपका एक लाइक एक कमेंट हमें इतना साथा मोटिवेट करता है कि हम आपके लिए कुछ ऐसे ही जबर जस्त घारेलोन उसके ले करके आ सके तो दोस्तो सबसे पहले हम लेंगे गाजर दोस्तों गाजर में कैलोरी फाइबर काबु हाइडरेट सोडियम पेटेसियम केलसियम आयरन बिटामिन सी और बिटामिन ए भी होता है जो हमारे दातों के परिशानी को दूर करता है अब हम इसे छील करके कदू कस कर लेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हम की इस तरह से इसे पहले छील रहे है अब हम इसे कदू कस करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने इसको कदू कस कर लिया है अब हम इसे चन्नी या किसी कपड़ी के मदद से इसका जूस निकाल लेंगे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने एक चम्मस के वराबर गाजर का रस निकाल लिया है दोस्तों अब हम इसमें डालेंगे दूसरी चीज़ों है दोस्तों नीबू तो इसमें हम एक चम्मस के वराबर नीबू को डाल देंगे दोस्तों अब हमें थोड़ी सी इसमें हाल्दी पाउडर डालना है और दोस्तों सबसे लाश्ट में हम डालेंगे तूथ पे दोस्तों आपके घर में जो भी तूथ पेस्ट यूज होता होगा आप उसी का इस्तिमार कर सकते हैं अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करकर एक पेस्ट तयार कर लिया है अब इसे कैसे यूज़ करना है वो जान दीजिए दोस्तों आपको ब्रॉस की सहायता से इस तरह से लगा करके साफ किजिए अगर आप इस पेश्ट को सुवा और साम दोनो time इस्तिमाल करते हैं तो आपके दांतों का दर्द निश्चित है कि दो दिनों में ही आराम हो जाएगी दोस्तों इस रेमेड्य को yuuc करने से आपके दांतों का दर्द दांतों का पिलापन दांतों में लगे केड़े मशूडों का दर्द सब के सब ठीक हो जाएगा तो दोस्तों हमारी अर्यमेडी आपको कैसी लगी हमें कमेंड में जरूर बताए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तब हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब